Hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to yet another makeup related video. सबसे पहले wish you a very very happy new year. ये साल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा जाए। और आज मैं आपके लिए कोई Makeup ट्यूटोरियल लेके नहीं आई हूँ। I have come with a recommendation video today. मैं आज अपने पर्सनल फेवरेट Makeup Products आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और अगर आप कोई बिगिनर हो और अपना एक Makeup किट बनाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। So do not skip this video, end तक देखना। एंड शुरू करते हैं आज का video and without any further ado let's get started. तो सबसे पहले मैं बात करने वाली हूँ Cuffs N Lashes के HANDY-DANDY PALETTES। उनका इसमें एट शेड्स में उन्होंने लॉन्च किया है। ये उनका plum crazy EYESHADOW PALETTE है जिसमें चार अलग अलग कलर्स हैं। You will get two mattes and two shimmer और ये आपको मिल जाएगा टू हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, जिसमें ट्वेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट है and you will get this product at two hundred and fifteen rupees. Swatches देख लेते हैं। I take one matte shade and one shimmer shade. Let's go for the pink one and then this shade. Okay, both the shades are really very good. मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये, क्योंकि इसके जो पिगमेंटेशन है बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आपको दो सौ पंद्रह रुपये में ये वाला पैलेट मिल रहा है। एंड Cuffs N Lashes का मैं कब से यूज़ कर रही हूँ प्रोडक्ट्स, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, उनके क्वालिटी वाइज अच्छे होते हैं। Again paraben free, cruelty free products हैं, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स हैं, तो आपको ज़रूर इसको ट्राई करना चाहिए। Next is another palette from Cuffs N Lashes. ये उनका लव पैलेट है, ये उनका नाइन शेड पैलेट है और ये थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में रिटेल करता है। अभी उन लोगों ने तीन और पैलेट्स भी लॉन्च किए हैं, सो टोटल इसका सिक्स पैलेट्स है। आप चाहो तो उनके वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो, लेकिन उससे पहले हम स्वॉचेस देख लेते हैं। I would go for the wine shade, shimmer shade.
आप देख सकते हो कलर पे ऑफ कितना ज़्यादा बेहतरीन है। पार्टीज़ के लिए ये पैलेट बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप अगर रेड और मरून के साथ खेलना चाहते हो then you should definitely go for this palette, it's bomb. The next palette that I am going to show you is a palette from Makeup Revolution. ये उनका 15 शेड पैलेट है और इसमें सारे के सारे मैट शेड्स हैं and this retails for 950 rupees. अगर आपको कलर्स के साथ खेलना अच्छा लगता है then you should definitely go for this palette because इसमें आपको हर तरह के न्यूट्रल शेड्स मिल जाएंगे, from yellow, orange, red, pink to you get wine shade, a black shade and then green, purple. आपको सब कुछ मिलने वाला है एक ही पैलेट में। So this is the palette और स्वॉचेस देख लेते हैं। I will go for this purple one. I don't know क्योंकि मैं पर्पल इसलिए हमेशा स्वॉच करती हूँ, आप देखोगे, क्योंकि पर्पल शेड ना अच्छे से शो ऑफ नहीं होता है। For that reason I just wanted to test this shade. Next I go for this red वाला शेड, देख लेते हैं। मैं ज़्यादा स्वॉचेस नहीं करने वाली हूँ क्योंकि मेरे पास जगह कम है, सो दो ही शेड्स मैं देखूंगी। वाह, ये ना एकदम एक बटरी सा शेड है। सी, मैंने बोला था ना, जो पर्पल या वॉलेट के शेड्स होते हैं ना वो शो ऑफ नहीं करते हैं ठीक से। So I am completely disappointed with this shade, but हाँ, रेड वाला बहुत ही ज़्यादा अच्छे से शो ऑफ हो रहा है। तो अगर आपको मैट शेड्स में चाहिए तो आप ये पैलेट ले सकते हो। Next is another palette from Makeup Revolution. This is their Hypnotic palette and ये एकदम स्मोकी आई के लिए ही बनाया गया है I guess. इसमें मैट्स हैं, शिमर्स हैं, इसमें ब्लैक है, ब्राउन है। You get so beautiful shimmers. इसको आप हाइलाइटर के तरह भी यूज़ कर सकते हो, ब्रॉन्जर के तरह यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे एक शेड है, कॉन्टूरिंग शेड है। You get everything in this palette. This is so freaking beautiful. 15 shades है इसमें and this also retails for 950 rupees. Let me swatch this shade. कोई कोई शेड होता है ना वो आपको खींचते हैं अपने ओर, so this was that kind of a shade. And then I will go for let's see this one.
It's too good, trust me, it's too good. दोनों ही जो पैलेट्स हैं Makeup रिवॉल्यूशन के, उनके जो शेड्स हैं बहुत ही ज़्यादा बटरी हैं, तो ये ब्लेंड काफ़ी अच्छे से होने वाला है, आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होने वाली है, दिक्कत नहीं होने वाला है इसको ब्लेंड करते वक्त। You can go for a big fluffy brush and आप चला लो अच्छे से और बहुत ही खूबसूरत सा आई शेडो लुक क्रिएट हो जाएगा, ट्रस्ट मी। जो मेरा सबसे फेवरेट पैलेट है उसको मैंने एंड के लिए बचा के रखा था। This is the Focallure endless possibilities palette. ये थर्टी शेड्स पैलेट है। This comes with a cardboard packaging and ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा पैकिंग है। Now here comes one more packaging and then you get the palette. This is how the palette looks like. You know, if ever I decide to get married, then I am going to use this palette for my makeup look on my marriage. This is such a beautiful palette. This has all my heart. ये आपको Nykaa पे या किसी और वेबसाइट्स पे नहीं मिलेगा। मैंने इसको एक इंस्टाग्राम स्टोर जो कि ब्यूटी बार लाउंज है वहाँ से मंगाया था। मैं इसका भी लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आपको चाहिए तो आप चेक कर सकते हो। Now you get a big mirror in it and 30 shades with 13 shimmer shades and 17 matte shades. इसमें से आपके लिए क्या स्वॉच करूँ, they are so freaking good. चलो ये ब्लू वाला देखते हैं, one more blue, next pink देख लेते हैं। Now this is the blue one, one swipe and bomb. The other blue, the pink one, just one swipe. Okay, तो प्राइसिंग की बात करते हैं। ये आपको 1750 रुपीज़ में ये रिटेल करता है, लेकिन अगेन 150 रुपीज़ इसका डिलीवरी चार्ज लगेगा, तो आपको 1900 रुपीज़ में ये पैलेट मिलेगा। Now this is a luxury palette, this is not a drug store palette. So अगर आपको थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट करना है अपने आई शेडोज़ में या Makeup में तो आप इसके लिए जा सकते हो। लेकिन कभी-कभी होता है ना, एक एक पैलेट आप अगर रख दो तो उससे ज़्यादा आपको और कुछ भी नहीं चाहिए होता है। So this is such a kind of palette, you should go for it definitely. I would give it a 20 on 10 maybe. Yes, it's that good.
ओके, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ और प्रोडक्ट्स की। अभी विंटर का टाइम है तो skin care is a must, वरना आपके Makeup पे क्रैक्स आ जाएगा और आप उसको अवॉइड ज़रूर करना चाहोगे। So for a smooth and flawless skin I will be recommending L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid. Now this is such a good serum. आप इसको लगाओगे तो आपका स्किन सच में बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लगेगा, आपको नज़र भी आएगा, ग्लो भी आएगा, आप कुछ दिनों में महसूस कर सकते हो। So use it at night before you go to sleep. Retails for 499 rupees. ये 15 ml का है और 30 ml का जो है वो ट्रिपल नाइन रुपीज़ में रिटेल करता है Nykaa पे। When it comes to concealer, अगर आप मेरे वीडियोस फॉलो कर रहे हो तो आपको पता ही होगा कि मैं एक ही कंसीलर का नाम लूँगी, Maybelline Instant Age Rewind Concealer. Maybelline Instant Age Rewind Concealer. आप चाहो तो थोड़ा सा लाइटर शेड में ख़रीद के उसको एज अ फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो, not as a foundation but you can replace the foundation with this concealer. और अपने पिगमेंटेशन एरियाज पे आप डार्कर शेड्स यूज़ कर सकते हो। I am using two shade, one is caramel, one is sand. आपको ये बहुत ही ज़्यादा एक स्मूथ फिनिश देने वाला है और बहुत ज़्यादा केकी लगेगा नहीं, ग्रे बिल्कुल नहीं होगा, जैसा है वैसा रहेगा, ऑक्सीडाइज भी नहीं होगा। So this is my most favourite concealer and it retails for six twenty rupees on Nykaa. आप चेक कर सकते हो, जब भी डिस्काउंट हो आप खरीद सकते हो। So when it comes to brows, आप लोगों ने मुझे हमेशा सुना है आपको बोलते हुए कि आप कोई भी ब्राउ प्रोडक्ट्स मत खरीदो। आपके पास अगर एक ब्राउन शेड या ब्लैक शेड है अपने AYESHADOW PALETTE में, देन आपको बस एक ब्राउ ब्रश की ज़रूरत है जहाँ पे स्पूली अटैच्ड हो एंड यू आर डन. आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो then you can go for this product. This is Sugar Cosmetics Archival Brow Powder. Now this is in the shade Jerry Brown number zero one. ये बहुत ही एक अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसका वॉन्ड भी देख सकते हो। This is a very thin wand which will give you a very precise brow look और ये बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है, मैं इसी को यूज़ करती हूँ जब भी मैं कोई पार्टी वार्टी अटेंड करने जाती हूँ। Otherwise I am okay with an eye shadow palette, a brown sheet. This retails for 499 rupees on Sugar Cosmetics website. When it comes to foundation, I will recommend you to go for Maybelline Fit Me Matte Poreless Foundation. Now, I am in the shade Rich Tan and this retails for 549 rupees.
ये एकदम स्मूथ फिनिश देता है, फुल कवरेज फाउंडेशन है और सबसे बेस्ट बात ऑक्सीडाइज नहीं होता है, क्रैक नहीं होता है। बहुत सारे फाउंडेशन होते हैं जो कि ऑक्सीडाइज नहीं होते हैं लेकिन क्रैक हो जाता है कुछ घंटों बाद, तो आप ज़रूर उसको अवॉइड करना चाहोगे तो प्लीज़ आप इसके लिए जाइए। बजट फ्रेंडली है, कम पैसे में आपको बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट मिलता है, so you can go for this. और अगर आपको थोड़ा और इन्वेस्ट करना है, आपके पास बजट थोड़ा ज़्यादा है, then go for Kay Beauty product. This retails for twelve hundred rupees, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा फिनिश देता है। आपको वो ज़्यादा नकली आर्टिफिशियल टाइप लगेगा नहीं। आप इसको लगा लो और you know you will look good. You can set your foundation with the help of a banana powder और a loose powder. Don't go for a compact. मैं हमेशा एडवाइस करूँगी not to go for a compact, rather go for a loose powder, क्योंकि फिनिश उससे बहुत ही ज़्यादा नेचुरल आता है। ब्लश और कॉन्टूर के लिए मैं आपको ज़्यादा कुछ रेकमेंड करना नहीं चाहूँगी क्योंकि सारे ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स अच्छे होते हैं, वो चाहे कम दाम में हो या ज़्यादा प्राइस के हों। Even products from Blue Heaven वो भी बहुत ही अच्छे हैं as a blush. So I am not going to recommend any blush and contour, वो आपकी मर्ज़ी से आप ले सकते हो। And when it comes to highlighter, again Maybelline Master Chrome highlighter और के ब्यूटी हाईलाइटर, इससे बेहतर मुझे नहीं लगता है कि कोई भी प्रोडक्ट है मार्केट में इस प्राइस रेंज में। Now this retails for five ninety nine rupees and this retails for seven ninety nine rupees. I think you can go for this अगर आपको थोड़ा सा बजट में इशू है, वरना आप इसके लिए भी जा सकते हो। इसमें एक चीज़ जो इससे बेहतर है इज़ अ बिग मिरर, काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल फ्रेंडली हो जाता है। And if you want to go for a stick highlighter then go for uh, Sugar Cosmetics. This is their Face Forward highlighter stick. This is in the shade Champagne Champion. Uh, बहुत ही ज़्यादा सटल सा लुक देता है आपको। पाउडर हाईलाइटर uh, में थोड़े थोड़े चंकी पार्टिकल्स ज़रूर नज़र आएंगे, लेकिन if you want to go for a day time look, आपको कहीं बाहर जाना है दिन के टाइम पे, then you can go for this highlighter. This is also very good. This retails for seven ninety nine rupees on Sugar Cosmetics official website. आगे बढ़ते हैं और करते हैं मस्कारा के बारे में बातें। और आपने मुझे काफ़ी वीडियोस में देखा होगा, मैं हमेशा L'Oreal Paris Voluminous Lash Paradise mascara use करती हूँ and it is because of the wand. ये इतना बेहतरीन वॉन्ड है कि आपको फॉल्स लैशेस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दो coats of mascara and you are done. ये एकदम वैसे ही फॉल्स लैशेस टाइप का ही एक वाइब देगा, एक इफ़ेक्ट देगा।
मैं ज़्यादा फॉल्सीज यूज़ नहीं करती हूँ and it is only because कि मैं नहीं चाहती जो भी हम लोग I look create करते हैं वो छिप जाए, दब जाए, and that's the only reason मैं दो कोट्स ऑफ मस्कारा पे जाती हूँ and I don't go for that falsies. Now ये 799 रुपीज़ में रिटेल करता है, लेकिन अभी मार्केट में एक और प्रोडक्ट आ गया है जो एकदम टक्कर का है and that is Maybelline New York the Falsies Lash Lift Mascara. इसके भी वॉन्ड मैं दिखा देती हूँ आपको। इट इज़ ऑलमोस्ट सेम बोलूँ या एकदम सेम बोलूँ, लेकिन बात यह है कि ये 599 रुपीज़ में रिटेल करता है और बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। You can go for this. So with this we have come to an end to this video. और आपके लिए ये साल बहुत ही ज़्यादा अच्छा जाए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरे वीडियोस। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कि आपको कौन से प्रोडक्ट्स इसमें से सबसे ज़्यादा पसंद आए। चैनल को SUBSCRIBE कर देना and if you are seeing this face for the very first time, check out all the videos on my channel. I am sure you would love them and we will be meeting next week. Till then and only till then, bye bye.